This is Giriraj Prasad एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। ये क्वेश्चन सैम्पल क्वेश्चन पेपर 2023-24 का है। important questions है, इसी के बेस पे आपका 2024 का पेपर आने वाला है। important questions है, चलो देखते हैं। इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर कीजिए। चलो देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन है हमारा, if A vector equal to four i plus six j and B vector equal to three j plus four k, then the vector form of the component of A vector along B vector. ठीक है, चलो तो इसका बस फॉर्मूला याद होना चाहिए हमको, और कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो फॉर्मूला क्या होता है, vector form of component A vector या vector component of A vector along B vector. ये फॉर्मूला लिखता हूँ मैं पहले, vector component of A vector along B vector. Formula होता है इसका A dot B upon B vector का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर इनटू बी वेक्टर। थोड़ा सा ध्यान से देखो तो हमने एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ था, कौन सा, projection of A vector along B vector. तो उसमें था A dot B upon B vector का मैग्नीट्यूड। ठीक है, इसमें थोड़ा सा अलग है, नीचे आ गया बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर और ऊपर आ गया अपना बी वेक्टर। ठीक है, बस इसमें वैल्यू रख देंगे। तो सबसे पहले मैं ए डॉट बी निकाल लेता हूँ। तो ए और बी का डॉट करना है। ठीक है, तो ए लिखा हमने four i plus six j और साथ में बी लिख देते हैं three j plus four k. अब डॉट कैसे करते हैं, आई आई वाले मल्टीप्लाई, जे जे वाले और के के वाले मल्टीप्लाई। चलो कर लेते हैं मल्टीप्लाई। तो यहाँ आई का फोर है, यहाँ आई का है ही नहीं, जीरो हो जाएगा। यहाँ जे का सिक्स है और यहाँ जे का थ्री है, सिक्स थ्री जा एटीन और के का भी जीरो हो जाएगा। तो ए डॉट बी अपना आ गया कितना, एटीन। फिर हम निकालते हैं बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड। बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, रूट में, और बी वेक्टर के डायरेक्शन रेशियो का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर फोर का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर कितना नाइन, फोर का कितना सिक्सटीन, कितना हो गया भाई रूट ट्वेंटी फाइव, और रूट ट्वेंटी फाइव यानी कि फाइव। ठीक है, अच्छा बस वैल्यू रख दो और क्या करना है। ए डॉट बी की वैल्यू रखी हमने एटीन, नीचे बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर जो कि होगा अपना फाइव का स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव। ठीक है, और इनटू में है बी वेक्टर, बी वेक्टर अपना क्या है, बी वेक्टर है थ्री आई, तो सॉरी थ्री जे plus four k. तो ये अपना आंसर आ चुका है। बस फॉर्मूला याद होना चाहिए था, बाकी बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। Thanks for watching this video. और इसी तरह के क्वेश्चन की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर कीजिए, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे और हम आपके लिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो लाते रहे। Thank you very much.